आज हम लोग हाई ब्लड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन के बारे में बात करेंगे। हाई ब्लड प्रेशर होता क्या है और हाई ब्लड प्रेशर होने का मेन वजह कौन सा है। अगर आपको भी हाई ब्लड प्रेशर है तो आप कैसे महसूस कर पाएंगे। अगर किसी व्यक्ति को लंबे समय तक हाई ब्लड प्रेशर रहता है तो उसका शरीर में क्या असर पड़ सकता है, और अंत में इसके इलाज के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एम इस्लाम और स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारे हार्ट जब पंप करते हैं तो पूरे शरीर में रक्त का संचालन होता है और हार्ट जब रिलैक्स करते हैं पूरे शरीर से रक्त फिर से हार्ट में वापस आते हैं। उसी दौरान हमारे ब्लड वेसल में जो प्रेशर क्रिएट होता है वो है ब्लड प्रेशर। एक स्वस्थ आदमी का नॉर्मल ब्लड प्रेशर एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होना चाहिए। एक सौ बीस है सिस्टोलिक प्रेशर और अस्सी है डायस्टोलिक प्रेशर। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर एक सौ पचास बाई नब्बे के ऊपर जाने लगता है, इसका मतलब उस व्यक्ति हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है। लेकिन हाई ब्लड प्रेशर होता क्यों है? इसको होने का दो मुख्य वजह है। पहला है प्राइमरी यानी एसेंशियल हाइपरटेंशन और दूसरी है सेकेंडरी हाइपरटेंशन। प्राइमरी हाइपरटेंशन की अगर बात करें तो इसके वजह के बारे में आज तक पता नहीं चला, लेकिन डॉक्टरों का अनुमान है एज के साथ साथ या तो अगर आपके पुरखों में किसी का हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत थी तो आपका भी ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है। इसके अलावा अगर लंबे समय तक आप सीडेंटरी यानी ख़राब लाइफ स्टाइल जीते हैं तो इसके वजह से भी ब्लड प्रेशर हाई होने का संभावना ज़्यादा होता है। अगर सेकेंडरी हाइपरटेंशन की बात करें तो ये मुख्य तौर पर किसी भी बीमारी के वजह से होता है, जैसे कि स्लीप एपनिया, किडनी के बीमारी, चाहे वो थायराइड की प्रॉब्लम हो या थायराइड ग्लैंड में ट्यूमर हो। इसके अलावा अगर आप कोई ऐसे मेडिकेशन लेते हैं जिसके वजह से भी आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है, सेकेंडरी हाइपरटेंशन में अगर बीमारी का इलाज करते हैं तो इसके बाद आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। दोस्तों, आपका भी अगर ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो आप कैसे महसूस कर पाएंगे आप हाइपरटेंशन का शिकार हैं। ब्लड प्रेशर एक साइलेंट डिजीज़ है, आपको पता नहीं चलेगा जब तक आप मेज़र नहीं कराएंगे। लेकिन मोटी मोटी तौर पर ब्लड प्रेशर हाई होने से आदमी को चक्कर आने लगता है, आदमी का सांस फूलने लगता है, मतलब सांस लेने में दिक्कत होता है। इसके अलावा नोज़ ब्लीडिंग, इसके अलावा चेस्ट पेन और डिजीनेस फील होता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपको हाई ब्लड प्रेशर ना हो, इसके लिए आप क्या प्रिवेंटिव एक्शन लें। सबसे पहला चीज़ है आप फिज़िकली एक्टिव रहे, यानी अगर आप बैठ के काम करते हैं या आपका लाइफ स्टाइल थोड़ा आलसी है तो आप ज़रूर हर रोज़ मॉर्निंग वॉक करें या तो एक्सरसाइज करें। दूसरा जो चीज़ है, आपको हेल्दी डाइट लेना है। कोई भी जंक फूड या फास्ट फूड ना ले जिससे आपका वज़न बढ़े, क्योंकि वज़न बढ़ने के साथ साथ भी ब्लड प्रेशर सहित और भी कई ऐसे बीमारी है जो लाइफ स्टाइल रिलेटेड है, उससे आप घिरने लगते हैं। तीसरा चीज़ है स्मोकिंग या अल्कोहल बिल्कुल ना ले। और चौथा चीज़ है आप स्ट्रेस या तनाव को मैनेज करें।
आप ये नहीं कह सकते तनाव को बिल्कुल आप अवॉइड करें, आप तनाव के बिना जी नहीं सकते, लेकिन तनाव को आप मैनेज कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहे वो प्राणायाम हो या मेडिटेशन, इसका अगर आप सहारा लेते हैं तो आप यकीन मानिए काफ़ी हद तक आप स्ट्रेस को घटा पाएंगे। अगर आप इस चार चीज़ को नियमित रूप से फॉलो करते हैं तो उम्मीद है आपको ब्लड प्रेशर होने का खतरा बहुत हद तक कम हो जाएगी। दोस्तों, लंबे समय तक अगर हमारे ब्लड प्रेशर हाई रहता है, फिर भी अगर हम लोग Treatment नहीं कराते हैं तो हमारे शरीर में क्या असर पड़ता है? सबसे पहले जो असर पड़ता है वो है हमारे ब्लड वेसल के ऊपर। ब्लड वेसल हार्डनिंग यानी स्टीफ होने लगता है। दूसरा जो असर पड़ता है वो है हमारे दो ऑर्गन, खासकर आई और किडनी के ऊपर पड़ता है, क्योंकि ये दो ऑर्गन का ब्लड वेसल काफ़ी पतले होते हैं। तीसरा असर पड़ता है हमारे हार्ट के ऊपर। लंबे समय तक अगर आप हाई ब्लड प्रेशर को कैरी करते हैं तो हार्ट का मासल कमज़ोर होने लगता है। इसके साथ कई हार्ट की बीमारी भी होने की संभावना होती है। चौथा असर हमारे दिमाग में पड़ सकता है, क्योंकि ब्लड प्रेशर अचानक बढ़ने से स्ट्रोक होने की संभावना भी होती है। दोस्तों, पांचवा जो सबसे गहरा असर है वो हमारे हार्ट अटैक या तो हार्ट फेलियर तक हो सकता है। दोस्तों, इस बीमारी में आप ज़रूर सावधानी बरतें, क्योंकि ये एक साइलेंट किलर है। आपको पता ही नहीं चलेगा आपका ब्लड प्रेशर कब अचानक बढ़ जाएगा। इसीलिए आप नियमित रूप से ब्लड प्रेशर मेजर कराएं, अगर ज़रूरत पड़े तो दवाई लें। अब चलो अंत में बात कर लेते हैं ब्लड प्रेशर का इलाज कैसे कराएं। दोस्तों, सबसे अहम चीज़ है, अगर आपको लगे आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा है तो आप ज़रूर डॉक्टर के पास जाकर मेजर कराएं। इसके बाद अगर ब्लड प्रेशर एक सौ पचास बाई नब्बे या उसके आसपास रहता है तो डॉक्टर आमतौर पर आपको दवाई नहीं देते हैं। वो पहले आपको लाइफ स्टाइल मॉडिफाई करने के लिए सलाह देते हैं। ऐसे अगर आप एक महीना दो महीना आपके लाइफ स्टाइल और डाइट को चेंज करके अगर डॉक्टर को लगता है ब्लड प्रेशर नॉर्मल है तो आपको दवाई खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इसके बाद भी अगर ब्लड प्रेशर नहीं घटता है और आप पहली बार अगर डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो अगर डॉक्टर देखता है आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो तुरंत दवाई चालू करते हैं और दवाई आप नियमित रूप से लें, क्योंकि काफ़ी आदमी क्या करता है, ब्लड प्रेशर में कोई दिक्कत नहीं होता है या पेन नहीं होता है, इसीलिए दवाई लेने के लिए भूल जाते हैं। और कई आदमी ऐसे सोचते हैं ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो चुका है तो अब दवाई लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये गलत धारणाएँ है। ये क्रॉनिक डिजीज़ है, ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होता है, लंबे समय तक दवाई लेना पड़ता है। अगर आप दवाई लेना बंद कर देंगे अचानक बहुत बड़ी मुश्किल में पड़ सकते हैं। तो आज के लिए इजाज़त दें, धन्यवाद।